हेलो फ्रेंड, आज हम आपके लिए 25 kitchen tips लाए हैं जिसमें से आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। वीडियो पे बने रहिएगा फ्रेंड्स। बहुत सारे लोग इस kitchen tips को अपनाए हैं और इनमें से कुछ kitchen tips हम लाए हैं और बहुत लोग अपनाकर इसका पैसा भी बचाते हैं और साथ ही साथ अपने काम को आसान करते हैं। तो चलिए आज हम बहुत सारे kitchen tips ले आए हैं जिसमें हम बताएंगे कि बिंदी को कितनी तरह से हम सेव रखें, क्योंकि बिंदियों में कम गम रहता है, और मोरिंगा राइस कैसे बनाएं, और साथ ही साथ फ्रिज ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी बहुत ज़्यादा जानकारी देंगे। मैं Sneha आज आपके लिए बहुत ही यूज़फुल सी kitchen tips लाई हूँ फ्रेंड। इस तरह के कपड़े के आप ऑर्गेनाइज़र बनाकर तैयार कर लीजिए, नाप के तैयार कीजिए जो आपके साइड रैक्स हैं उनके लिए। थोड़ी सी साइज़ बड़ी होगी तो भी कोई बात नहीं फ्रेंड्स। ये मैं बार बार लगाती थी तो मेरा ये ऑर्गेनाइज़र नीचे चला जाता था। ये इसलिए आपको कह रहे हैं कि हम बोतल रखते हैं पानी की तो नीचे दाग लग जाते हैं, तो मेरे फ्रिज में देख रहे हैं बहुत पुराना है, कोई दाग नहीं लगती क्योंकि इस ऑर्गेनाइज़र का यूज़ करती थी। पर ये जो कपड़ा है ये धीमे धीमे सरक जाता था, फिर मैं नया लगाती थी। पर अगर आप पानी की बोतल रख रहे हैं फ्रेंड्स तो आप ये दो से तीन इस तरह का हर रैक के लिए बना लीजिए, ताकि दो दिन में इन्हें निकाल कर धुल कर सुखा दीजिए, जिससे आपका कपड़ा भी सूखा रहेगा। ये टेप लगा देने के कारण ये एकदम टाइट हो गया। देखिए चार पीस हमने साइड साइड लगाया, पर अभी एक साइड इस तरह से करके लगा दूंगी तो ये एकदम फिक्स हो जाएगा। जब चाहूँगी निकाल लूँगी। ये जब निकालेंगे तब भी आपका फिक्स रहेगा टेप, डबल टेप है फ्रेंड्स। तो इस तरह से कपड़े निकाल के आप धुल लीजिएगा, फिर डबल टेप को रहने दीजिए, नए कपड़े लगा दीजिए। फ्रेंड्स इस तरह का आप अगर टोकरी का यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है। एक साथ आपको मसाले वगैरह निकालने हैं तो निकाल सकते हैं। हनी की बोतलों को मैंने साफ़ करके रख लिया है, बहुत ही कारगर है। और फ्रेंड अगर आप बिंदी लगा रहे हैं और आपको लगे कि बिंदी माथे पर से निकल जा रही है तो उसे फ्रिज में आप रख सकते हैं। और मैंने देखा कि बर्फ़ जम रही है तो फ्रेंड्स इस समय थोड़ा मौसम ठंडा हो गया है तो आप टेम्परेचर इसका डाउन कर दीजिए। फ्रेंड फ्रिज में नींबू के छिलके रखने से स्मेल नहीं आती, नींबू डेली यूज़ होता है तो इस तरह से मैं कटोरी में रख देती हूँ ताकि ये जब भी ज़रूरत पड़े तो हम नींबू के छिलके का यूज़ कर सकें। और अब बिंदियों को मैं उसमें से निकाल ली हूँ फ्रेंड्स, और निकालने के बाद हम देखेंगे कि जो बिंदियाँ हमारी बेकार हो जा रही थी वो भी नहीं होंगी, चिपकी रहेंगी और तीन से चार दिन चल जाएगी। फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे बोतल पे मैं बिंदियाँ लगा रही हूँ। जी हाँ, अगर बोतल आपने या कोई भी डिब्बा रखा है फ्रिज के अंदर तो फ्रेंड इस तरह से बिंदियाँ लगा कर रख सकते हैं। या आप कहीं बाहर जा रहे हैं और तैयार हो रहे हैं तो थोड़ी देर के लिए भी फ्रिज में जो ठंडी बोतल हो उसके ऊपर अगर लगा देंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपकी बिंदी भी नहीं निकलेगी। इस तरह से फ्रिज में रख लीजिए, चाहे आप बोतल पे लगा दीजिए या फ्रिज में जो रैक है साइड में उस पर भी आप रख सकते हैं। मैं रख के दिखाऊं, देखिए ये बिंदी हमने अभी फ्रिज में नहीं रखी थी तो देखिए कैसे निकल रही है, पर अब फिर मैं दिखाऊंगी क्योंकि आजकल जो गम है वो अच्छा नहीं लग रहा रहता, तो बिंदी तो हर लेडीज़ की शोभा है और वो अच्छे से इसका यूज़ करेंगी तो पैसे का नुकसान भी नहीं होगा। शिल्पा की सिर्फ दस बिंदियाँ ही दस रुपए की पड़ती हैं फ्रेंड। ये देखिए बिंदी कितनी अच्छे से चिपक गई है ना, क्योंकि गम एक्टिव हो गया ठंड पाते, और जैसे ही बरसात या गर्मी पाता है तो माथे पर से बिंदियाँ सरक जाती। इस तरह से बोतल पे लगा दीजिए और बोतल को अंदर रख दीजिए, जब काम हो तब आप इसमें से बिंदी निकाल सकेंगी। दूसरी kitchen tips है फ्रेंड, इस तरह से बिंदी आप अपने बालों में लगाने वाले क्लचर के साथ अटैच करके रख सकती हैं। अपने पसंद की कुछ दो तीन बिंदियाँ रख लीजिए। मैं शिल्पा यूज़ करती हूँ और बड़ी साइज़ की शिल्पी। तो ये दोनों बिंदियों के पैकेट्स को रख दीजिए, या आप चाहें तो कंप्लीट को भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जितनी बिंदियाँ हों। अगर आप इस तरह से बोतल वगैरह रखते हैं फ्रेंड तो फ्रंट पे ना रखिएगा, हैवी चीज़ें लुढ़क जाती हैं। अक्सर आप डोर के जहाँ से अटैच होता है वहीं लगाइए, नहीं तो आपकी बिजली भी खर्च होगी और प्लस डोर भी डैमेज होने का खतरा रहता है, आगे की तरफ डोर लटक जाएगा। इसलिए हैवी चीज़ें बहुत ज़्यादा बल्क में फ्रिज में चीज़ें भर के स्टोर मत कीजिए फ्रेंड्स। अगर लगे आपको कि ज़रूरत है तभी कीजिए, और समय समय पे आपको साफ़ करते रहना चाहिए। इस तरह की छोटी कॉफ़ी बोतल वाले मसाले जो है हमने टैग ऊपर लगा दिया है ताकि हमारे बार बार टैग्स को निकाल नीचे रहेगा तो देखने के लिए निकालना पड़ेगा। ऊपर से जो भी बोतल की आपकी ज़रूरत हो, जिस भी सामान का आप निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारे घर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जब ख़त्म होने लगें तो थोड़ी थोड़ी रह जाती हैं, तो उन्हें हमें छोटे बर्तन में स्टोर कर लेना चाहिए। ये कांच का बोतल था फ्रेंड्स, अब ये वन फोर्थ ख़त्म हो बचा था सिर्फ, और पूरी बड़ी सी बोतल को ये पूरी तरह से कवर करके रखा। तब मैंने उसे छोटे बोतल में ट्रांसफ़र किया। अब इसको मैं इसमें अमचूर रखी थी फ्रेंड, ये देखिए अचार, अचार भी काफ़ी कम हो गया, अब इस बोतल में आ जाएगी। अमचूर लगा है फिर भी मैं इसे धुलूंगी नहीं क्योंकि सेम चीज़ें हैं और हमारा अचार भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि हम करेले के अचार में भी आमचूर डालते हैं या आम, और ये ड्राई है और एकदम फ्रेश अमचूर है तो इसी में मैंने कर दिया फ्रेंड्स। और दबा दबा के हम रख देंगे ताकि अचार के अंदर एयर नहीं जाती है तो अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होता है फ्रेंड्स। इस तरह से करके रख दीजिए। मैंने अपने करेले के अचार को धूप में नहीं सुखाया था फ्रेंड्स, और ये मैं डायबिटिक पेशेंट हूँ इसलिए इस तरह के अचार बनाकर रखती हूँ। जब भी आप इस तरह की लिड में अचार रखिए फ्रेंड्स तो ध्यान रहे कि जो लिड है से काफ़ी नीचे हो, क्योंकि ये है मेटल लीड मेटल लीड ख़राब हो सकती है, अचार पूरा फुल ना रहे, नहीं तो मेटल लीड आपके खाने को या अचार को भी ख़राब कर देगी। ये चावल बचा हुआ था नाइट का फ्रेंड, मैंने फ्रिज में रखा था। आज कोई नहीं है मेरे घर में, हस्बैंड बाहर हैं, सिर्फ मुझे ही खाना बनाना है। तो देखिए मुझे अचारी राइस बनाना है, इसके लिए मोरिंगा अचारी राइस बनाऊंगी। तो मोरिंगा लीव्स भी बगीचे से तोड़कर लाई हूँ और बहुत ही हेल्दी राइस होगी, इसलिए ढक्कन वगैरह में भी जितने हमारे पार्टिकल्स लगे हुए हैं अचार के मसाले, उन्हें हम निकाल लेंगे। अगर आप अचार भी चावल ना बनाना चाहते हैं तो सिर्फ आटा डाल के भी आप इस मसाले को निकाल लीजिए, अचारी पराठे बन जाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेंगे फ्रेंड। थोड़ा सा मूंगफली भून रहे हैं फ्रेंड्स। मूंगफली भूनने के बाद मैं इस अचार मसाले के लिए ना जीरे का यूज़ करूंगी ना कुछ। मोरिंगा लीव्स फ्रेंड हम भूल गए थे, पर आप जब मूंगफली भून लीजिए, थोड़ी हो जाए कंप्लीट, तब मोरिंगा लीव्स को डाल दीजिए। मैं भूल गई थी तो फ्रेंड्स आपसे बताना चाहती, तो ये गलती मत कीजिएगा। चाहें तो जीरा वगैरह तड़के में डाल दीजिए। मैं थोड़ा सा करी लीव्स डाल रही हूँ फ्रेंड्स, सारे मसाले तो इसमें हैं, बहुत स्पाइसी हो जाएगा। तो इस तरह से करी लीव्स डाल दे रहे हैं। थोड़े से उड़द दाल और चना दाल तड़के में डाल देंगे, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। यानी जो भी मसाले आपको डालने इस तरह से डाल दीजिए, सिर्फ तड़के में ही डालिएगा क्योंकि मसाले तो लगे हुए हैं। फ्रेंड्स आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, इससे हमारा जार भी साफ़ हो जाएगा और जार साफ़ करने में जितना साबुन तेल वगैरह को करने में जितनी मशक्क़त करनी पड़ेगी वो सब चावल से निकल गया। तो इस तरह से हमारे स्क्रबर के खर्चे भी कम होंगे। थोड़ी थोड़ी टिप एंड ट्रिक्स अपनाएं और टेस्टी सा खाना भी हमारा फ्री में बनकर तैयार हो गया। बच्चों को अगर ये राइस बनाकर दिया जाए तो बच्चे चट कर देंगे। अक्सर हम अचार के मसाले मिलाकर राइस बनाते हैं। चावल में नमक डालते समय ध्यान रखिएगा क्योंकि अचार के मसाले में भी नमक था, वैसे भी अचार में ज़्यादा नमक होता है। मोरिंगा लीव्स भूलने के कारण मैंने बाद में थोड़ा सा घी डाल के मोरिंगा लीव्स को फ्राई कर दिया क्योंकि लीफ कच्ची थी। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अगर आपको हमारा वीडियो ज़रा से भी पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friends. हमेशा खुश रहिए और फुल वॉच करके वीडियो को मुझे सपोर्ट कीजिए। फ्रेंड्स आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर ज़रा सा भी पसंद आया तो इसमें कौन सी टिप्स आपको ज़्यादा पसंद आई ज़रूर बताइएगा। मुझे कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स।